Hello friends, welcome to Lovely Rasoi. तो दोस्तों आज हम बनाने वाले एक ऐसी कैंडी, इसको आप सर्दी शुरू होने से पहले ही बना करके रख लीजिएगा तो आपके बहुत ही काम आने वाली है। जब तक सर्दियां रहेंगी तब तक सर्दी खांसी आपको छू कर भी नहीं निकलेगी। तो इसमें कुछ ऐसे मसाले हम यूज करेंगे जो बहुत ही हेल्थफुल होते हैं और हमेशा हम लोग घरों में इनको इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों इसको वीडियो को फुल एंजॉय करिएगा और इस कैंडी को बनाकर आप महीनों स्टोर करके भी रख सकते हैं और बच्चे भी इसको बहुत ही प्यार से खाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने अदरक ले ली, इस कैंडी को हम अदरक से बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने 250 ग्राम अदरक ली और धो करके इसको थोड़ा सा मैंने सुखा लिया था। और इसके बाद हम आ जाते हैं गैस के पास। गैस पे मैंने गैस को ऑन किया, एक स्टैंड रख दिया है और इस तरह की जाली भी, अगर स्टैंड नहीं है कोई भी जाली भी नहीं, डायरेक्ट आप स्टोव पर ही सेंक सकते हैं अदरक को। तो जो अदरक मैंने ली है सभी इस जाली पे हम रख देते हैं इस तरह से। और इस अदरक को हमको सेंक लेना, अच्छे से भून करके तैयार करनी है। तो उलट पलट के अच्छे से अदरक को हमको भूनना है। तो थोड़ा सा टाइम इसमें लग जाता है, 4 से 5 मिनट का लगभग टाइम इसको लग जाएगा। तो दोस्तों अक्सर कर सर्दियां स्टार्ट होती हैं तो सर्दी खांसी जुकाम गले में जकड़न, और आप लोग जानते हैं अदरक कितनी फ़ायदेमंद होती है। तो इस अदरक से आप या तो काढ़ा भी बना सकते हैं, शहद के साथ अक्सर लोग लेते हैं, मैंने देखा है, और ये बहुत ही फ़ायदा भी पहुंचाती है। तो देखिए यहाँ पे अदरक हमारी लगभग भुनने लगी है। तो आज इसी तरह से हम अदरक की कैंडी बना करके तैयार करेंगे। अदरक यहाँ पे भुन चुकी है, तो मैंने थोड़ा सा यहाँ पे ठंडा करके इसको ले लिया है। तो बिल्कुल ठंडा नहीं करना है आपको, थोड़ी सी गुनगुनी रखनी है यहाँ पे अदरक को। और हम यहाँ पे चाकू ले लेते हैं, चाकू से इस अदरक को हमको छील लेना है। तो जितना भी इसका काला वाला भाग है सभी हमको हटा देना, और भुनने के बाद ही आसानी से निकल जाता है। और अदरक भी हमारी बहुत ही सॉफ्ट हो जाती है भुनने के बाद यहाँ पे। तो बस इसी तरह से सभी अदरक को हमको छील करके तैयार कर लेना है। तो जितना ईजिली हट जाएगा उतना छिलका हम यहाँ पे हटा देंगे इसका। तो देखिए यहाँ पे मैं लगभग सभी अदरक को छील करके मैंने तैयार कर लिया है। और अब यहाँ पे ले लिया है पानी। तो सभी अदरक को हम पानी से धो लेंगे। तो दोस्तों 3 से 4 पानी से अच्छे से इसको धो लेना है ताकि जितना भी इसका कालापन है सभी हट जाएगा और अदरक हमारी बिल्कुल साफ़ सुथरी निकल आएगी। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने इसको 3 से 4 पानी से अच्छे से धो लिया है। तो अब हमको क्या करना है, अब इसमें से छोटे-छोटे पीसेस हमको कट कर लेने हैं ताकि जब हम लोग मिक्सी में इसको पीसें तो ईजिली आसानी से पिस जाए और जो हमारा मिक्सी का जार होता है उसमें कोई प्रॉब्लम ना आए। तो बस इस तरह से मैंने इसको काट लिया है। तो देखिए छोटे-छोटे पीसेस मैंने मैं पूरी काट करके तैयार कर ली है अदरक। और यहाँ पे मैंने मिक्सी का जो जार होता है वो ले लिया है, उसी में सभी अदरक को हमको डाल देना है।
और डाल करके इसको हमको पीस लेना है दोस्तों। तो यहाँ पे मैंने सभी अदरक को डाल करके और अच्छे से मैंने बिल्कुल बारीक पीस लिया है, जितना बारीक हो सकता है उतना पीस के तैयार कर लिया है। और यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया था, तो पैन में ही नॉन स्टिक पैन मैंने लिया है, आप कोई भी पैन ले सकते हैं, उसमें आप इसको बना सकते हैं। तो मैंने सभी अदरक इसमें से निकाल ली है। तो अदरक को बिल्कुल भी मैंने पानी डाल के नहीं पीसना है आपको, अगर नहीं पिसती है तो थोड़ा सा पानी डाल लीजिएगा। और उसके बाद मैंने यहाँ पे डाल दी है गुड़। तो लगभग मैंने तीन से चार सौ ग्राम यहाँ पे गुड़ डाल दी है। दो सौ पचास ग्राम मैंने अदरक ली थी और लगभग साढ़े तीन से चार सौ ग्राम लगभग, क्योंकि मैंने पूरा तौल के नहीं डाला है तो थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो जाएगा, उससे कोई प्रॉब्लम, क्योंकि गुड़ भी हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो इस तरह से हमको गुड़ को मेल्ट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए हमको लगभग पकाते हुए इसको दस मिनट हो चुका था और इसका कलर भी चेंज हो गया है और ये थिक भी हो गई है। तो देखिए इस तरह से कलर भी इसमें बहुत ही प्यारा आया है। तो गुड़ पिघलाने के बाद मैंने दस मिनट पका लिया था। अब इसमें डाल देते हैं हम आधा चम्मच देसी घी। तो इससे जो चिपचिपाहट है थोड़ी सी कम हो जाएगी और इसमें थोड़ी सी शाइनिंग भी आ जाएगी। तो मैंने घी डाल के भी अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। तो दोस्तों अब हमको कुछ मसाले इसमें डालने हैं। तो मसालों में मैंने यहाँ पे ले लिया है दस से बारह काली मिर्ची को कूच करके, और यहाँ पे जो बड़ी इलायची है उसके बीज को मैंने पीस के ले लिया है। यहाँ पे अजवाइन को पीस के ले लिया है भून करके, और यहाँ पे आधा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है। और इसके बाद यहाँ पे काला नमक ले लेना है। तो नमक आपको सादा नमक नहीं लेना है, काला नमक ही इसमें डालना है। तो दोस्तों जितने भी मसाले मैंने डाले हैं हमारे शरीर के लिए और हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। तो जो भी मसाले आपको और पसंद है तो और यहाँ पे डाल सकते हैं। और बस इसको हमको पका लेना, जब तक ये पैन ना छोड़ने लगे तब तक इसको हमको कंटिन्यू पकाते रहना है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे ये पैन छोड़ने लगा है और ये ठंडा होने के बाद थोड़ा सा थिक भी हो जाएगा। तो बस इसी तरह से हमको पकाते रहना है जब तक ये पैन ना छोड़ दे। तो यहाँ पे परफेक्ट ये पक चुका है, हमको गैस को ऑफ करके इसको ठंडा होने रख देना है। तो दोस्तों इसको रखे हुए हमको लगभग एक घंटा हो चुका था। तो चलिए अब इसकी हम कैंडी बनाएंगे। तो ये बनाना बहुत ही आसान है। तो थोड़ा सा घी मैंने ले लिया और हथेली पे इस घी को लगा लेते हैं और थोड़ा थोड़ा सा इसका पोर्शन लेके और हम कैंडी बना करके इसकी तैयार करेंगे। तो दोस्तों कैंडी आपको किस तरह से बनानी है, छोटी या बड़ी। कैंडी मैंने बना ली है, तो ये थोड़ी सी बड़ी कैंडी मैंने बनाई है, तो इसको बड़े लोग यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको बड़ी बनानी है तो इस तरह से बना लेनी है। तो चलिए हम बच्चों के लिए भी बना करके दिखा देते हैं यहाँ पे। तो बच्चों के लिए कैसे बनानी है, तो देखिए मैंने यहाँ पे एक छोटी कैंडी बना ली है। तो आप बड़ी और छोटी दोनों साइज़ की बना करके तैयार कर सकते हैं। तो बड़ी बच्चों बड़ी बड़ों के लिए हो गई, छोटी बच्चों के लिए हो गई है। तो इस तरह से सभी कैंडी हमको बना करके तैयार कर लेनी है। तो ये कैंडी बनाना बहुत ही आसान है, बच्चों को भी दे देंगे ना तो वो भी बना करके इसको तैयार कर लेंगे। तो बस आपको एक साइज़ की या बड़ी छोटी जैसी भी आप चाहें उस तरह से कैंडी आपको बना करके तैयार कर लेनी है।
तो दोस्तों यहाँ पे मैंने सभी कैंडी बना करके एक साइज़ की तैयार की है। तो कुछ इसमें छोटी भी होंगी, कुछ बड़ी भी हैं। और उसके बाद मैंने यहाँ पे पिसी हुई चीनी यानी चीनी का बुरादा ले लिया है और इसी में कैंडी को हमको कोट कर लेना है अच्छे से। तो देखिए इस तरह से हमको कोट करके इसको कैंडी को तैयार करना है। तो ये देखने में भी अच्छी लगती है और इसको किसी भी डिब्बे में आप स्टोर करके रखेंगे तो आपस में ये चिपकेगी नहीं। वैसे आप इसको बना कर के खुला छोड़ देंगे अगर दो तीन घंटे के लिए तो आपस में बिल्कुल चिपकने लायक नहीं, बिल्कुल ये थोड़ी सी ड्राई हो जाती है तो बिल्कुल भी नहीं चिपकती है। तो बस इसी तरह से हमको सभी चीनी में कोट कर लेनी है। जितना मैंने बूरा लिया है तो जितनी कोट हो जाएंगी, कोट तो सभी हो जाएंगी और बूरा यहाँ पे बच भी जाएगा, बहुत ही कम लगता है इसमें। तो इसी तरह से आपको सभी कैंडी को बना करके तैयार कर लेना है। तो बच्चे हों या बूढ़े सभी इसको बहुत ही प्यार से खाएंगे, कोई भी खाने को मना नहीं करेगा और कहीं ना आपको छुपा करके भी रखना पड़ेगा क्योंकि बच्चों ने एक बार खा लिया ना तो इसको बार बार खाने को मांगेंगे। तो सारी कैंडी हमको इसी तरह से दोस्तों तैयार कर लेनी है। तो देखेंगे आप, मैंने यहाँ पे सभी कैंडी बना करके तैयार कर ली है। तो बहुत ही अच्छी, दिखने में बहुत अच्छी लग रही है और खाने में इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा होता है। थोड़ा सा चरपराहट होती है, अगर अदरक की है तो कुछ तो चरपराहट होगी। तो इसको आप सुबह शाम इस कैंडी को ले सकते हैं अगर सर्दी जुकाम खांसी है। और इसको आप स्टोर करके महीने भर रख सकते हैं, महीने से ज़्यादा भी रख सकते हैं, तो ये ख़राब होने वाली नहीं होती है। और ये कैंडी हमारी कैसी लगी है, अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा दोस्तों। और हाँ दोस्तों, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye friend, thanks for watching.